हेलो एंड वेलकम तो गेट क्यूरेटर्स हम लोग पढ़ रहे हैं theory of automata and formal languages इसमें हम लोग पढ़ रहे हैं finite automata में इसके जो वेरियंट्स हैं DFA, NFA, NFA with lambda move यह सारा हम लोग अब तक देख चुके हैं अब इस लेक्चर का concern जो है वह एक्यूएलेंस ओफ NFA and DFA यह देखना NFA and DFA का इक्यूएलेंस का मतलब यह है कि आपको अगर याद हो एक दिन मैंने grammar वाला example दिया था कि दो grammar जीवन और जीवन जीवन जीटू दो ग्रामर जीवन और जीटू उनको मैं बोल रहा था एक्यूएलेंट हैं कब जब L G1 और L G2 दोनों एक्यूएलेंट हूं तो यहादि जो दोनों सेमी लैंगवेज को जेनरेट करें तो दोनों ग्रामर को एक्षिवेलेंट बोल रहे थे एक्षिली एनएफ़ ड्याफ़ बस तो इसलिए दोनों ये हैं बट हम लोग अलग तरीकी से लिखते हैं तो अगर एक धिया हुआ जैसे अब DFA जाकर डिटर्मिनिस्टिक दिया ही है एक्षिली DFA जो है वो रिफाइंड फॉर्म है तो अगर रिफाइंड फॉर्म है तो DFA सजाईर सी बात है कोई चीजी रिफाइंड है तो आप उसको खराब नहीं करेंगे और उसका एनफे नहीं बना जिनरलाइज नहीं ब कुछते रहते हैं बच्चे एक्षिली DFA जो है वो रिफाइंड एक हमारे पास रेप्रेजेंटेशन है तो रिफाइंड का हम फिर से रो में क्यों करें रो को रिफाइंड में करेंगे तो जो भी हम लोग कनवर्जन पढ़ेंगे वो एनफे लेम्डा मूब टू एनफे वि एक DFA दिया है M, DFA है कोई और एक N दिया है NFA ये दोनों equivalent कब कहए जाएंगे? equivalent तब कहा जाएंगे, जब ये DFA जिस language को generate कर रहा है, ये NFA exact उसी language को generate कर रहा हूँ, तो दोनों को हम लोग बोलते हैं equivalent, जैसे suppose कर ये कैसे equivalent हम लोग निकालते हैं, क्या है तरीका, ये तो हम आभी detail में देखते हैं, जैसे ये देखिए किये कि ये दिया हुआ है आपको, NFA with lambda move, q0, q1, q2 जो हमने लिया था example, वही वाला लेते हैं यहाँ पे lambda, यहाँ पे lambda यहाँ पे 2, और यहाँ पे sorry, यहाँ पे 1 था, और यहाँ पे 2 था, अब इसी को हम लोग क्या यहाँ पे जो ये lambda move वाला NFA है क्या हम लोग इसको बिना lambda move के represent कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं जैसे, बना लेते हैं जरा इन्ही states का हम लोग फिर से, q0, q1 कैसे हम सारा lambda move हटा दें, q2 ठिक, यह हम बना लिए यह starting state, अब देखे q0 पे 0, यहाँ पे 0 होना चाहिए q0 पे 0, q0 पे 0 कहां कहां जा सकते हैं, q0 से 0 q0 पे जा सकते हैं q0 से 0 और कहां जा सकते हैं q1 पे जा सकते हैं q0 से 0 हम q1 पे बना दे रहे हैं, q0 से 0 q0 से 0 यहाँ lambda move यूज करके कहां चले गए आप q2 पे, तो q0 से 0 जो है वो क्या हो जाएगा Q2 से ठिक उसी तरीके से Q1 Q1 पे 1 Q1 पे 1 आप कहां जा सकते हैं Q1 पे 1 और कहां जा सकते हैं Q1 पे 1 लेम्डा मोग उज़ करके कहां चले गाए Q2 पे Q1 पे 1 कहां चले आया Q2 पे similarly Q2 पे 2 Q2 पे 2 और कहीं तो आप जाई नहीं सकते हैं तो यह लगबग अहला कि अभी पूरा नहीं और भी रूल है यह जो यह जहां जहां लेके जा रहा था जिस पर्टिकुलर इंपूट पे यह उसी पर्टिकुलर इंपूट पर वहां वहां यह भी लेके जा रहा है तो यह हमारा एक एन एफे बना जो इस एक भी लेमडा मूब नहीं है तो हम इन दोनों को इक वेलेंट बोल सकते हैं अभी इसमें कई सारी कमिया है हम आते हैं उनको अभी एक्जैक्ट बना नहीं है एक्जैक्ली कुछ ऐसे बनाना हो आपको तो हमेशा गलती होने का चांस रह चिए थियुर्म कहती है ये थियुर्म कहती है कि ये विरी 2 एंफे हैं ए विरी एंफे हैं विद सम लेमडा मूउव आप कैंबी कन्वर्टेड कैन बी कन्वर्टेड गजाटेड टू एक्विवेलेंट एन एफे एम डैस विदाउट लेम्डा मूव विदाउट लेम्डा मूव सच देट दोनों एक्विवेलेंट कब कहा जाएंगे जब एल एम इक्वेल्स टू एल एम डैस यह होने लगे ठीक है तो इसका क्या है प्रोसीजर जैसे सपोज करिए यही यही वाला एन एफे है इसी को हमें कन्वर्ट करना है क्यू जीरो क्यू वन क्यू टू अरे तमाम दुनिया में एक्जिस्ट करते हैं एन एफे अपको यह न सोचे कि सर यही वाला एक अभी एक पढ़ेंगे कि गुच्छा भर जाएगा पूरा चाभियों का एन एफे से टी एफे से तो अभी तो यह बस केवल सुरुआत है तभी यह है इसी का हमें एकिवेलेंट एन एफे बनाना है जिसमें लेम्डा मूब ना हो कुछ-कुछ ऐसा जैसा हम अभी आपको बता रहें कर आपको सबसे पहले क्या करना है क्यू जीरो जो भी स्टार्टिंग स्टेट है स्टार्ट विद क्यू जीरो जीरो के जीरो से स्टार्ट करना है यानि कि अगर आपको क्यू जीरो पे जीरो देखना है तो कहां पे जीरो देखना है क्यू जीरो के क्लोजर पे जीरो देखना ह तो उसके closure पे देखना है और जो भी result and take lambda closure and take lambda closure of result जो भी result आए उसका किसी state पे अगर आपको input symbol देखना है तो आप उसके closure पे देखेंगे और जो भी result आए उसका lambda closure ले लेंगे तो रहन थी ठीक है final states कौन होंगी देखो let let f dash is the set of final states set of final states of m dash then compute f dash as follows कैसे करना है आपको f dash compute करना है f dash equals to हो जाएगा f union q0 closure if q0 closure contains any final state अगर q0 के closure में कोई final state है तो f dash जो हो जाएगा जो पुराना वाला जैसे यह nfa है इसमें q2 है तो अब जो नया nfa बनेगा उसमें अगर q0 के closure में कोई final state है तो उन सब को include कर लेना है f में otherwise अगर नहीं है तो केवल f ही रहेगा otherwise f और कुछ भी नहीं करना है तो चलिए इसका इसी का बनाना है हमें तो हम लोग यही वाली जल्दी से आमने बना लिए अब इसको हमें सबसे पहला काम क्या हो क्लोजर हम लोग फाइंड आउट करें तो q0 का क्लोजर क्या होगा इसको देखते हुए यादि है आपको q0 q1 q2 q1 का क्लोजर क्या होगा q1 का क्लोजर होगा q1 q2 अगर यह आपको समझ में नहीं आ रहा तो इसका पिछला वाला जस्ट पहले वाला लेक्चर देखे उसे मैंने क्लोजर निकालना बताया था और आप वहां से देख लिए कैसे क्लोजर निकालते हैं बार बार एकी चीज़ को बताना टाइम को वेस् डिरेक्ट हम टेबल बनाते हैं इसको देखते हुए एक तरफ तो सारी स्टेट्स होंगी और एक तरफ इंपुट सिंबल्स होंगे तो इसमें कौन-कौन से इंपुट सिंबल है अब तो लेमडा हटने जा रहा है तो दो ही है q01 to q0 starting state को तो यहां जो हमने रूल लिखा है starting state को change करने का तो कोई चांस ही नहीं है तो starting state तो वही रहेगा final state अभी हम लोग computer करेंगे कैसे होगा q0 q1 q2 ऐसे हमने बना लिया तीन state है तीनी state रहनी है अब दिखिए q0 पे 0 Q0 पे 0 देखने का मतलब है कहां पे 0 देखें हम Q0 के closer पे Q0 पे 0 देखने का मतलब है Q0 के closer पे Q0 के closer में है Q0, Q1, Q2 तो यानि कि Q0 पे 0, Q0 पे 0 क्या हो जाएगा? Q0, Q1 पे 0, 5, Q2 पे 0, 5 तो क्या आएगा हमें Q0 और उसका result का Q0 का closer ले लेंगे फिर से आप तो क्या यहां पे आजाएगा Q0, Q1, Q2 ठीक है कैसे कैसे किया हमने यह देखिए क्या बोल रहा है कि start with Q0 के closer पे और then take lambda closer of result result का lambda closer ले लिए तो Q0 पे 0 देखा हमने Q0 आया Q1 पे 0, Q1 पे 0, Q1 पे 0, Q2 पे 0, Q2 पे 0, ले लिए तो Q0 का closer यह हो गया, similarly Q0 पे 1, Q0 पे 1 देखने का मतलब यह है कि Q0 के closer पे 1 तो Q0 पे 1 फाई है Q1 पे 1 Q1 है Q2 पे 1 फाई है जयने Q1 का closer, Q1 का closer क्या हो जाएगा Q1 का closer हो जाएगा Q1 Q2 similarly Q0 पे 2 देखना है Q0 पे 2 देखने का मतलब है Q0 के closer पे 2 देखें तो Q0 पे 2, 5 है, Q1 पे 2, 5 है, Q2 पे 2, 2 है और फिर उसका closure लेंगे तो क्या हो जाएगा Q2 फिर Q1 पे 0, Q1 पे 0 का मतलब है Q1 के closure पे 0 Q1 पे 0, 5, Q2 पे 0, 5 यानि कि उसका closure हो जाएगा क्या? 5 Similarly, Q1 पे 1 देखिए Q1 पे 1 देखने का मतलब है Q1 के closure पे 1 देखिए Q1 के closure पे 1 देखना है, यानि कि Q1 पे Q1 पे 1 क्या आ जाएगा? 1, sorry, Q1 पे 1 Q1 और Q2 पे 1 5 Q1 का closure क्या हो जाएगा? Q1, Q2 Similarly, Q1 पे 2 Q1 पे 2 देखने का मतलब है Q1 के closure पे 2 Q1 के closure में Q1 Q2 है Q1 पे 2 5, Q2 पे 2 Q2 और उसका closure Q2 का closure Q2 ठीक, similarly Q2 पे 0 Q2 पे 0 देखने का मतलब है Q2 के closure पे 0 Q2 का closure है Q2 Q2 का closure है Q2, Q2 पे 0 क्या हो जाएगा? 5, similarly Q2 पे 1 Q2 का closure पे 1 Q2 का closure है Q2 और उस पे 1 यानि कि 5 Q2 पे 2, Q2 पे 2 यानि Q2 के closure पे 2 Q2 का closure Q2 और उस पे 2 Q2 और फिर उसका closure Q ये आ गया है अब final state कौन कौन सी होंगी? अब Q0 का closure जो है Q0 closure equals 2 दिया आ गया है हमारा Q0, Q1 और Q2 Q0, Q1 और Q2 और इसमें एक final state है कौन सी Q2 therefore F dash जो compute होगा F dash equals to F Q2 union जो final state है Q2 union Q0, Q1, Q2 यानि कि Q0, Q1, Q2 ठीक? ये होगा तो आप यहां से ऐसे देख सकते हैं कि इस तरीके से final state compute हो रही है अब ज़रा इसी finite automata को हम अगर बनाना चाहें transition diagram के help form में Q0, Q1, Q2 जगर नहीं है इसलिए मैं ऐसे बना ले रहा हूँ आप जैसे बनाना है वैसे बनाईएगा क्या आएगा ज़रा देखिए तो देखके और बनाईए तो अब देखिए ये सारे states final हो गई है तो सबसे पहला change जो हमने बनाया था बोला था ना शुरुवात में कि उसमें अभी कुछ कमिया है सारी states final हो गई है तो बिल्कुल सबकों हम लोग final कर देंगे मेशं अच्छ कंप्यूट किया तो k settled, q dot पर 0, q not पर 0, q not पर भी रहेंगे हम q1 पर भी जाएंगे और q2 पर भी जाएंगे q0 पर 1 q1 पर 1 दो q1 और q2 पर भी जाएंगे Q2 पे भी जाएंगे ठीक, कौम लगा के लिग दिया हमने फिर से आप चाहें तो एक लाइन ड्रॉ करें लेकिन फिर फिर इतना complicated हो जाएगा उजी तरीके से Q0 पे 2 Q0 पे 2 Q2 तो यहाँ पे हमने कौम लगा के यह भी लिग दिया यानि कि यहाँ पे 1 यहाँ पे आ जाएगा आपका 1 और यहाँ पे आ जाएगा Q2 similarly Q1 पे 2 केवल Q2 यहाँ से देखके उसी तरीके से Q2 पे 0 कुछ भी नहीं है 1 कुछ भी नहीं है Q2 पे 2 अब यह जाके बना आपका पूरा इस इसका इक्यवैलेंट इसका बना ढूल है तो इस तरीके से आपको करना है inग Matt husband अगर मारी भी प्रॉब्लम होगी कुछ दिक्कत होगी तो आप उसको बताईएगा हमें फिर उसको हम रिजॉल्व करने की कोशिज करेंगे या फिर अगला वीडियो भी में बता दूँगा या कोई इस ट्राइब की हो जाएगी ठीक है अब अगर कोई NFA दिया हुआ है तो उसका हमें DFA बनाना है तो कैसे बनेगा अगला टार्गेट हमारा यह है तो किसी भी NFA का हम DFA बना सकते हैं अब इसकी भी थिवर्म है इसकी थिवर्म क्या कहती है यही कहती है कि एवरी NFA every NFA n can be converted can be converted to equivalent DFA m such that किस तरीके से Ln equals to क्या हो जाए Lm दोनों equivalent language को accept करें इसको हम लोग कैसे construct करेंगे इसका construction हम लोग देख लेते हैं और फिर एक example से इसको हम लोग समझने की कोशिस करते हैं ठीक है construction कैसे अगर करना हो तो आप कैसे करेंगे सबसे पहले start with q00 q00 कहने का मतलब है कि starting state and first symbol of first symbol of sigma 0 कहने का यही मतलब है कि sigma जो भी दिया हुआ उसका जो भी पहला member हो उससे हम mapping start करते है starting state से and अब पहला member का मतलब एक ही कोई set दिया हुआ है जैसे मान लिजे set दिया है a b तो अब इसमें पहला दूसरा तो कुछ होता नहीं आप चाहें तो a पे mapping निकाल लिजे पहले सबके लिए करना है तो पहले किसी एक से start करिए ठीक है and all a belongs to sigma के जितने भी member है उन सब के लिए ऐसे करना है ठीक है comma all distinguished all distinguished states are further operated are further operated qi a for every a belongs to sigma if qi is a distinct state जितने भी distinct combination आएंगी उन सब को हम फिर से यही procedure follow करते जाएंगे ठीक है दूसरा starting state तो वही रहेगी जहांसा हम start करेंगे make make all states as final which contains which contains a state which contains a state qi such that qi belongs to f where f is the set of is the set of final states of nf. ठीक है अब आप इतना सब कुछ को नहीं समझ में आ रहा है इस तरीके से जो अभी language में लिख है तो इसको गोली मारिए आप अभी और मतलब गोली मारने का मतलब है कि छोड़ दीजिए पता चला एक बंदूख खरीदें और फिर words को गोली मारें तो फूरे लैप्टॉप चकना चूरिया मोबाइल हो जाएगा तो अभी आप इसको छोड़िए और जो conversion कैसे करते हैं यह देखिए डारेक्ट जैसे सबसे पहले एक हम लोग के पास NFA होना चाहिए आप चलिए हम चेंज कर ले रहे हैं नहीं आप लोगों को लाएगा कि वही वाला NFA बार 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 और यहां पर 0 यह 0 है फिर यहां पर 0 यहां पर 1 और यहां पर 0 1 यह एक NFA है किकि Q0 पर 0 भी Q0 में ही जा रहा और Q0 पर 0 Q1 पर भी जा रहा है इस वज़े से यह एक NFA है अब हम इसका equivalent DFA find DF इसका हमें equivalent DFA बनाना है तो अब हम चलिए जो हमने construction बोला है उस construction को ध्यान में रखते हुए और हम लोग इसका DFA बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्या करें हम सबसे पहले कौन-कौन सी नई states आएंगी तो एक transition table इस तरीके से बना लेते हैं क्या बोला गया है कि Q0 से start करी ऐसे हम लोग यहाँ square bracket के अंदर लिखते हैं तो कई सारी सीज़े मिलके एक चीज़ को रप्रजेंट करते हैं एक ऌरेफ्रेजयं नहीं करते हैं तो सिग्मा के दो ही member है यहां या तो zero है या तो one है अब यह तो आपको पता ही होगा previous lectures अगर आपने attend किया है सिग्मा के यहां दो दो मेंबर हैं, 0 पर या तो combination बनेगी या तो 1 पर, अब बताइए चलिए, Q0 पर 0, Q0 पर 0 क्या आएगा, Q0 और Q0 पर 0 क्या आएगा, Q1, तो Q0 पर 0, Q0 और Q1, एक तो यह हो गया, फिर Q0 पर 1, Q0 पर 1 क्या आएगा, Q0 पर 1 आएगा, Q0 यह आप देखें, अब देखिए, आपको दिखरा हो तो यह जो तीन चीज़ें लिखी हैं पहली लाइन में, इन तीनों में distinct कौन सा, यह और यह तो एक ही लिखे हैं Q0, यह ही distinct है, तो यही बोला था कि all, keyword distinct पर ही operate करना है, और Q0, Q1, ठिक, यह इस पर देखना है, तो अब Q0 पर 0, Q0 पर 0 क्या हो जाएगा, Q0, Q1, ठिक, फिर Q1 पर 0 क्या हो जाएगा, Q1, तो कुछ add करने की ज़िए उरत है नहीं, इसमें already Q1 present है, ठिक, तो यह हो गया, फिर उसी तरीके स Q0 पर 1 क्या हुआ, Q0, फिर Q1 पर 1 क्या हुआ, Q2, ठिक, अब अभी तक कौन सा ऐसा इन में से state है, जो नहीं आया state क्या है, तो नहीं आया state क्या है, Q0, Q2, तो यहाँ पर आप Q0, Q2 को लिख ले, अच्छा, यह सन्योग है, कि इसमें ऐसा बन रहा है, कि एक ही नहीं आ रहा अगर यह भी distinct होता और यह भी distinct होता जो पहले कभी नहीं consider होती, इन दोनों को हम लोग इस side में लिखते हैं, तो अगर ऐसा कोई आ जाए, तो आप इसको ध्यान रखेंगे, जो उरी नहीं है, कि एक ही को लिख, आप दोनों को इधर लिखना पड़ेगा, फिर दोनों से transition ल Q2, Q0, Q1, और Q2 पे 0 क्या हुआ, Q2, तो यह बना, फिर उसी तरीके से Q0 पे 1, Q0 पे 1 बना Q0, Q2, और Q0 पे, sorry, Q2 पे 1 क्या बना, Q2, तो यानि कि यह हो गया, Q0, Q2, अब देखें, अब इसमें distinct क्या है, जो अभी तक पहले नहीं आया, यह है, तो इसको उम लोग लिख ल Q0, Q1, Q2, आप चलिए, Q0 पे 0, Q0, Q1, Q1 पे 0, Q1, आ चुका है अल्रेड़ी, Q2 पे 0, Q2, इंक्लूड कर लीजिए, ठीक, Similarly, Q0 पे 1, Q0, Q2 होगा, Q0, Q2, Q1 पे 1, Q2, अल्रेड़ी आ गया, Q2 पे 1, Q2, अल्रेड़ी आ गया, अब इनमें distinct कौन सा है, कोई नहीं distinct है, अब जैसे ही ऐसी situation में आप पहुँच जाएं, कि एक भी आप distinct नहीं मिल रहा है, तो अब आपका ये DFA complete हो गया, अब ये खतम हो गया, अब बस इसमें final state लिखनी बाकी रह गई है, कौन सी होगी final state, हर वो state final state होगी, जिसमें कोई final state है, तो देखिए Q2 इसका final state है, Q2 कहाँ कहाँ present है, Q2 यहाँ पे present है, तो ये एक final state होगा, Q2 यहाँ पे present है, तो ये एक final state होगा, आप चाहें तो इसको जड़ा, इसका हम transition diagram बना लें, तो ये suppose करिए इसमें कौन कौन सी state होगी, एक तो state होगी, Q0, जो starting state है, एक है state Q0, Q1, और दो states और हैं, एक है, मैं थोड़ा ऐसे बना ले रहा हूं इसको, कि जगह रहे, एक है Q0, Q2, और एक है Q0, Q1, Q2, ठीक है, अब हम transitions बना लेते हैं, Q0, पे 0, Q0, पे 0, जो है वो Q0, Q1 पे, और Q0, पे 1, Q0 पे, ठीक है, Q0, Q1 पे 0, Q0, Q1 पे 0, self loop, और 1 यहां पे ले गया, फिर Q0, Q2 पे 0, Q0, Q2 पे 0, यहां ले गया, और 1 पे self loop, यह देखिए, अच्छा, यह भी एक final state होगा, यह भी एक final state होगा, यह जोट गया था, क्योंकि यहां पे आया ना, इसमें Q2 state है, ठीक है, उसके बाद आए Q0, Q2, इस पे क्या है, इस पे 0 जो है, यह self loop है, और इस पे 1, 1 है जो Q0, Q2 पे लेके जा रहा है, अब देखिए, यह DFA है, यह इसी NFA का DFA है, हर जगा distinct move है, एकदम deterministic, जैसे Q0 पे 0, 1, इस पे 0, 1 इस तरीके से, तो यह एक DFA है, जो इस NFA का equivalent DFA बना हुआ है, तो इस तरीके से आप लोग बनाएंगे, अब मैं चाहता हूँ कि कुछ questions मैं आपको दे दूँ प्रैक्टिस के लिए, जल्दी-जल्दी मैं draw कर देता हूँ, आप लोग इन questions को जरूर कर लीजेगा, और इसी basis पे, अच्छा आप अगर मान लीजे, अगर आपसे किसी ने बोला कोई ऐसा NFA दे दिया, जिसका DFA आपको बनाना है, लेकिन जिसमें lambda move है, तो क्या करेंगे आप सबसे पहले, उस NFA with lambda move को NFA without lambda move में convert करेंगे, और फिर उस NFA without lambda move से DFA बनाएंगे, जो अलग-अलग हम पढ़ चुके हैं, दो step में करना है, अगर कभी कोई ऐसी situation आती है, तो आप ऐसा करेंगे, यह हम दे रहा है NFA, NFA और इससे बनाना है DFA, आपको DFA construct करना है, यह पहला question है, पहला question है, यह तीन states है, इसमें Q0, Q1, Q2, एक और है, ले लेते हैं Q3, और यहाँ से 0, यह starting state है, यहाँ से 0 इधर जा रहे हैं, यहाँ से 0 और 1 दोनों से इधर आ रहे हैं, Q1 पर 0, Q1, Q1 पर 1, Q2 पर 0, 1, और यहाँ से 0 यूज करके यहाँ आ रहे हैं, यहाँ से यहाँ से 1 यूज करके यहाँ आ रहे हैं, और यहाँ से 1 यूज करके यहाँ इस तरीके से दिए हैं, ठीक है, दूसरा क्या है, दूसरा भी कुछ इसी तरीके का है, Q0, Q1, Q2, और Q3, चलिए यहाँ ले लेते हैं, Q3 जो है यह पाइनल स्टेट है, ट्रंजिशन कुछ ऐसे दिए हुआ हैं, कि Q0 से B, Q0 पे self loop है, Q0 पे A, Q1, Q1 पे B self loop है, Q1 पे A, Q2, and Q2 पे A, Q3. और दिया हुआ है, Q0 से lambda move दिया हुआ है, Q3 पे, और फिर वापिस Q3 से भी lambda move दिया हुआ है, Q0 पे. अब इस question को करने के लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले इस NFA with lambda move का आप बनाएंगे, NFA without lambda move और फिर उसका आप convert करेंगे DA पे. तो यह याद रखी गए, एक third question और है, ले लीजे, Q0, Q1, Q2, Q3. यह है B, यह है A, B, इदर से A, इदर से B. यह B, और यह B, और यह B, यह A, और यह B, और यहाँ पे self loop है B का. इन सारे DFA का आप NFA बना लीजिए और उसके बाद फिर comment section में comment करके बताईए, बना लेने के बाद. और अगर आपको कोई problem आ रही है, तो वह भी आब बताईएगा, कि हाँ सरी यह problem आ रही है, तो उसको मैं handle करने की कोशिस करूँगा, ठीक है, तो चलिए, इस lecture में हम लोग फिलाल इतना ही रखते हैं, जल्दी मिलते हैं, अगले lecture में कुछ interesting topic के साथ, तब तक के लिए, बा आपको के लिए.